अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्विक से डिनर की रेसिपी लेकर आई हूँ। quesadilla सिखाने जा रही हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होता है। ये 10 मिनट के अंदर आप इसको बना के तैयार कर सकते हैं। कभी भी आपको कुछ अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा खाने का मूड हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड कर दिया है टू टेबलस्पून के बराबर ऑयल और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ginger garlic paste one teaspoon के बराबर। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे, एक अच्छी सी खुशबू आने तक आपने इसको फ्राई कर लेना है अच्छे से। जब ये फ्राई हो जाएगा फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे शिमला मिर्च थ्री टेबलस्पून के बराबर, स्वीट कॉर्न ऐड कर देंगे इसमें थ्री टेबलस्पून, टमाटोज़ ऐड करेंगे इसमें थ्री टेबलस्पून और इसको फ्राई कर लेंगे वेजिटेबल्स को। ये मैं सिर्फ दो सर्विंग बना रही हूँ, तो बस आपने इसको अच्छे से फ्राई करना है वेजिटेबल्स को। जब ये फ्राई हो जाएंगी फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे बॉइल्ड चिकन आधा कप के बराबर। इसको मैंने चंक्स में कट कर लिया था, छोटे पीसेस में बस कट कर लिया है और इसको भी हमने हल्का सा फ्राई किया है। फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे red chilli powder half teaspoon के बराबर, हल्दी पाउडर ऐड करेंगे one four teaspoon, black pepper add करेंगे इसके अंदर हाफ टी स्पून, सॉल्ट ऐड करेंगे इसमें हाफ टी स्पून और इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। हल्का सा फ्राई कर लेंगे इस मसालों के साथ। और ये बहुत क्विक सी रेसिपी है, इसके फिलिंग बनाने में आपको सिर्फ दो मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी सोया सॉस वन टेबलस्पून और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे टोमेटो केचप थ्री टेबलस्पून के बराबर और इसको हमने मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से। तो बस ये आपकी जो फिलिंग है वो रेडी हो गई है quesadilla की। बस आपने हल्का सा मिक्स करना है, फिर फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। तो ये देखिए रेडी हो गई है। अब इसको असेंबल करने के लिए मैंने एक तवा ले लिया है, इसके ऊपर हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देना है वन टेबलस्पून के बराबर और इसके ऊपर मैं रख दूंगी tortilla ब्रेड और ये मीडियम साइज़ की हैगी। इसके ऊपर हम रख देंगे चीज़। तो इधर मैंने चेडर और मोज़रेला चीज़ लिया है। चीज़ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा चाहें तो चीज़ स्लाइसेस भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके ऊपर हम ऐड कर देंगे जो हमने फिलिंग बनाई थी वो आधी मैं इसके ऊपर ऐड कर दूँगी। अच्छा, इधर मैं tortilla ब्रेड यूज़ कर रही हूँ, आप लोग चाहें तो नॉर्मल जो घर की रोटी होती है उसके साथ भी आप इसको बना सकते हैं। तो जो चीज़ घर में अवेलेबल हो उसी के साथ काम कर लिया करें, मतलब उसी के साथ आप रेसिपी इसको बना सकते हैं। तो फिलिंग को हमने अच्छे से स्प्रेड कर दिया। उसके बाद थोड़ा सा चीज़ और हम ऊपर से डाल देंगे।
अगर आपको ज़्यादा चीज़ पसंद है तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, कम चीज़ पसंद हो तो आप कम भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ऐड ज़रूर कीजिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब दूसरी ब्रेड से मैंने इसको कवर कर दिया इस तरह से। एक साइड से हम इसको अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे, थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए इतना आपने इसको फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पे। ज़्यादा हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं कीजिएगा, उससे क्या होगा रोटी बहुत अच्छे से ब्राउन तो हो जाएगी लेकिन ये है कि वो कड़क नहीं होगी, मतलब क्रिस्पी नहीं होगी। तो हमें थोड़ी सी क्रिस्पी चाहिए इसके लिए। तो इसको मैंने टर्न कर दिया। अब दूसरी साइड से भी हम इसको हल्का सा पका लेंगे। सिर्फ एक से डेढ़ मिनट लगता है इसको पकाने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए दूसरी तरफ से भी पक गई। अब इसको मैं निकाल लूँगी, ये देखिए। और इसको आपने गरम गरम सर्व करना है। तो इसको हम कट कर लेते हैं मैं, ताकि आपको अंदर से इसका लुक दिखा सकूं। बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होता है ये और आपने इसको ट्राई ज़रूर करना है। एक कंप्लीट मील है डिनर के लिए, क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स भी हैं, चिकन भी है, चीज़ भी है और रोटी भी है, तो आपको सभी कुछ मिल जाएगा इसके अंदर और बहुत ही मज़ेदार बनता है ये। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।